तो है एव्रिवन पहला कोष्ट अभी का है कि कार्ब लोग कार्ष टारण जो यूज करते हैं उसमें कार्बन के कितने परसंटेज होते हैं तो टू-पाइफ परसंट होते हैं इसका अंसा ठीक है नेक्स्ट कोष्ट्ट अपने आए कि हम लोग इस टीर में वह कौन सा एलेमें मतलब add करते है जिससे जो उसके corrosion को resist करने की चंपता है वो बढ़ जाती है तो इसमें हम लोग उसकरते है chromium का next अपना question है कि कौन सा element common element है जो कि bronze और bronze दोनों में ही common है तो इसका अंसर है copper next question पर आते कि ceramic क्या होता है तो ceramic solid form होता है जो कि combination होता है metallic और non-metallic element का ठीक है next question पर आते है next question अपना है कि satellite क्या होता है यह सटेलाइट इस्टेलाइट क्या होता है इस्टेलाइट एक non-ferrous cast alloy होता है ठीक है जिसके अंदर cobald chromium और tungsten आते हैं next question पर आते है next question है कि कौन सा ray produce होता है कोपाइट 60 से वह इंडेस्ट्रियल रेडियोग्राफी में तो इसका आता है कि gamma rays next question है कि car tire में usually हम लोग किस material के यूज करते हैं ठीक है तो इसका जो material हो है star in butadine rubber next question है कि pure cast iron का कौन सा structure होई ठीक है या वह कौन सा structure और क्या ये soft होता है या hard होता है ठीक है तो इसका answer में लोग कह सकते हैं कि जो structure है वह उसको अम लोग कहते है रैट और ये soft होता है ठीक है next question पर आते कि कि क्या difference है ब्रास और ब्रॉंज में तो जैसे कि मैंने पाइड़े बताया कि ब्रास और ब्रॉंज दोनों में कॉपर कॉमन होता है जबकि फर्क क्या है दोनों में कि ब्रास में हम लोग कॉपर के साथ जिंग को लेते हैं जबकि ब्रॉंज में कॉपर को साथ टिन को लेते हैं ठीक है लोग आईडियल गयस के तरह मान सकते हैं यह ट्रीट कर सकते हैं तो इसका अंसर है हाँ कर सकते हैं